आजकल जो माहौल चल रहा है देश में, उसको आप किस नज़र से देखते हैं? जिस तरीके से मैं आपको बता दूं, युवा बेरोजगार है। जब से भाजपा सरकार आई है केंद्र में, इन्होंने दो करोड़ नौकरियों की बात करी थी, अभी भी नौकरियां खत्म करते जा रहे हैं। कोरोना काल आ गया, जिसमें आपने खुद देखा होगा कि दिल्ली से बिहार तक का सफ़र लोगों ने पैदल चलकर काटा। कई लोग तो रास्ते में जिनकी मौत भी हो गई है, ऐसी खबरें आपने भी सुनी होंगी। आपको कैसा लगता है कि जब से ये सरकार आई है तो इस तरीका सा माहौल क्यों बना?
देखिए, ये सरकार जो आई है, आपका प्रश्न बहुत ही कारगर और उचित है। इस देश में जब से ये मोदी सरकार आई है, तब से इस देश में बदहाल और बेहाली की हालत उत्पन्न हो गई है। और इस देश के खास करके नौजवान और किसान, मजदूर, बेरोजगार और मध्यम वर्ग के लोग आज खासा परेशानी में अपने जीवन को जी रहे हैं। और सत्य विचार रखने वाला अब सदन में इक्के दुक्के लोग बच गए हैं, क्योंकि इनका जितने भी संसद हैं जो जीत के इस बार आए हैं, वो कोई सौ करोड़ का है तो कोई पाँच सौ करोड़ का है, कोई हज़ार करोड़ का सांसद है। वो सारे के सारे सांसद जो गरीबी से कभी आया नहीं, वह सभी सांसद आज अपने व्यापार में लगे हुए हैं। और जिस देश के राजा व्यापारी होगा, वहाँ के जनता भिखारी होगा।
अच्छी बात की आपने, जिस देश का राजा व्यापारी होगा उसकी जनता भिखारी होगी। इसका मतलब ये है, जब से इन्होंने राजगद्दी संभाली है तब से ये केवल जगह का नाम तो चेंज कर देते हैं, रेलवे स्टेशन का नाम बदल देते हैं, लेकिन कभी कुछ नया नहीं किया। कोई नई यूनिवर्सिटी नहीं, कॉलेज नहीं, M T I, I T I, C T I, कोई संस्थान बड़े नहीं खोले, लेकिन सारे संस्थान धीरे धीरे बेचते चले जा रहे हैं। तो इससे क्या देश का भविष्य उज्ज्वल हो रहा है?
देखिए, इस देश में देश के आज़ादी के पहले 200 वर्ष पहले की बात आपको बता दूं, इस देश में एक विदेशी कंपनी आई थी, ईस्ट इंडिया कंपनी, जिसने इस देश के सीधे साधे और भोले भाले जनता पर 200 बरस राज करने का काम किया। मगर अभी इस बार की जो सरकार आई है, इन्हें लोकतंत्र पर या अंबेडकर जी के संविधान पर विश्वास नहीं है। ये अपना एजेंडा इस देश पर थोपना चाहते हैं और उनका अपना एजेंडा है मनुवादी एजेंडा, आरएसएस का एजेंडा, और सिर्फ इस देश में जाति और धर्म का उन्माद फैलाकर लोग के बीच में भाईचारा को खत्म कर कर ये चाहते हैं कि पूरे देश के गुजरात गुजरात पर्यटन पर चलावे, जो इनकी भूल है। और भारत की जनता और इस देश के लोकतंत्र जो महात्मा गांधी और अंबेडकर पर, पर जो विश्वास करते हैं, जो हमारे समाजवादी नेता राम मनोहर लोहिया पर विश्वास करते हैं, जयप्रकाश पर जो विश्वास करते हैं, जो हमारे बीपी सिंह पर विश्वास करते हैं, कर्पूरी ठाकुर जननायक पर जो विश्वास करते हैं, वो इनके मंसूबा पर कभी भी कामयाब नहीं होंगे, जिस प्रकार से काम कर रहे हैं इस देश में।
जिस तर, जिस तरीके से जो केंद्र सरकार जो भी रूल बनाती है वो इंसानियत के खिलाफ, उसके लिए धरना प्रदर्शन क्यों होता है? सी ए ए बनाया, उस पर भी लोगों ने धरना प्रदर्शन किया। वो तो आप मान लीजिए कि अगर कोरोना नहीं आता तो अब भी, भी लोग धरने पर बैठे हुए रहते। और इसके बाद ये केंद्र सरकार ने दूसरा बिल लेके आए जो किसान है, किसान इसको काला बिल बताते हैं। तो आप इस बिल को कैसे देखते हैं? सी ए ए और किसान बिल दोनों पर बता दीजिए।
देखिए, सी ए ए और किसान बिल, सी ए तो था कि नागरिकता संशोधन बिल लाकर कुछ इस देश के जो हमारे देश के एक अंग हैं, जो बहुसंख्यक के रूप में भी आज हैं देश में, और देश के हर योगदान में उनका सहयोग रहा है, वैसे समुदाय को हर क्षेत्र से अलग करना, मतदान देने से अलग करना और उनका नाम काटकर एक गुलामी, गुलाम के ज़िंदगी जीने का जो उन्होंने कुचक्र रचा था, वो आप सही कहें कि कोरोना काल आ जाने के कारण वो आंदोलन ठहर गया। मगर यह किसान बिल जो कोरोना काल में ही लाए हैं और कोरोना काल का ही then है, जो इनका तीन किसान बिल है, तीनों किसान बिल जो है सो सिर्फ और सिर्फ इस देश के पूंजीपतियों को, कॉरपोरेट घरानों के साथ हमारे किसान को गिरवी रखने के सिवा दूसरा काम नहीं है, जिससे हमारा किसान कोई भी सामान अगर उत्पादन करेगा तो मनमर्जी हो जाएगा, उसके मार्केट में जाएगा, उसके गोदाम में जाएगा और उसके गोदाम से वह तय करेगा कि हम कितना में बेचेंगे। यहाँ तक कि उसके ज़मीन को भी अगर गिरवी रखता है तो वह किसी कोर्ट में जाकर उसका अपील नहीं कर सकता है। उसका कोर्ट स्थानीय और उसी का पूंजीपतियों का जो रक्षक होगा वही लोग उसका निर्णय लेगा। तो आप बोलिए, इस देश के किसान ही जब गुलाम हो जाएंगे तो बाकी लोग क्या होगा? जो हमारा अन्नदाता है, जो हमको तीन टाइम जो है सो खाना, नाश्ता, दोपहर का भोजन और रात के रात्रि का भोजन जो संपन्न और मध्यम परिवार है उसको देता है। कितना तो अभी भी इस देश में हमारा ऐसा है कि एक टाइम का भी उसको खाना नहीं मिलता है। उसके लिए नरेंद्र मोदी की सरकार कुछ नहीं सोच रही है, मगर इस देश के किसान गुलाम कैसे होगा, इसके ओर उनका बहुत बड़ा ये जो है सो समझिए देश के लिए और किसान के लिए, नौजवान के लिए, किसान मजदूर के लिए बहुत बड़ा ये जो है सो बिल लाकर इनको गुलाम करने के सिवा दूसरा कोई इसका मकसद नहीं है।
अभी जैसे 26 जनवरी के दिन जिस तरीके से माहौल रचा गया, किसानों को भटकाया गया और किसानों को सही जो रूट दिया जाना था वो नहीं दिया गया, जिसके तहत किसान लाल किले पर चले गए। अब उन्होंने उस मुद्दे को भी इतना गंभीर बना दिया कि किसानों को सड़क खाली करनी पड़ जाए, लेकिन फिर भी किसान किसी तरीके से वहाँ पे रुके रहे और अभी भी किसान जमे हुए हैं। आप इसको कैसे देखते हैं कि क्या ये किसानों को भगाने के लिए वही षड्यंत्र रचा था या कुछ और है?
देखिए, जिस प्रकार से आज आपको बता दें कि पुलवामा का जो कश्मीर में जिस प्रकार से आतंकी हमला कहकर और हमारे शहीद नौजवान को हम उनका आपके माध्यम से श्रद्धांजलि देते हैं। आखिर 300 आरडीएक्स का जो बम था वो कहाँ से आया? आज तक पुलवामा आतंकवादी हमला का जांच नहीं होना, जिस प्रकार से लोगों का आरोप है यह सुनियोजित साजिश था इस देश के आतंकवादी के नाम पर पुनः सत्ता प्राप्ति के, और उसमें वो सफल रहे नरेंद्र मोदी जी।
NCR current news को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए दबाएं बेल आइकॉन।